जय मसीह की दोस्तों, आज के स्वर्गीय मन्ना का भाग हमने लिया है लूका की पुस्तक, उसका सत्रहवां अध्याय और उसका तीसरा और चौथा वचन। वचन कहता है, सावधान, यदि तेरा भाई पाप करे तो उसे डांट, और यदि वो मन फिराए तो उसे क्षमा कर। यदि वो प्रतिदिन सात बार तेरे विरुद्ध पाप करे और सातों बार आकर तुझसे कहे मैं पश्चाताप करता हूं, तो उसे क्षमा कर। धन्यवाद पिता परमेश्वर, तेरे अद्भुत नाम में सुख है और तेरे ज्ञान में परमेश्वर हमें शक्ति मिलती है। दोस्तों, यह वचन क्या बताता है? वचन हमें बताता है कि हम किस तरीके से अपने आप को शुद्ध रख सकते हैं। इस संसार में रहते हुए, इस आजमाइशी जिंदगी में रहते हुए, अपना वक्त गुजारते हुए हम कैसे अपने आप को शुद्ध रखें, हम कैसे अपने आप को परखें। क्योंकि परखने का एक ही माध्यम है और वो है माफ करना। क्षमा करना एक ऐसा एहसास है जो हमारे शुद्धिकरण को बनाए रखता है। दोस्तों, यहाँ पर क्षमा करना बहुत ही अनिवार्य रूप में बताया गया है कि अगर तेरा दुश्मन, तेरा भाई, तेरा दोस्त, तेरा रिश्तेदार सात बार भी आकर तुझसे कहे एक ही गलती के लिए पश्चाताप करे तो तू उसे माफ कर। क्यों माफ कर? क्योंकि तू, क्योंकि परमेश्वर चाहता है कि हम शुद्ध रहें, हम पवित्र रहें। क्योंकि अगर हम माफ नहीं करेंगे तो हमारे अंदर क्या जन्म लेगा? क्रोध। और अगर जब क्रोध हमारे अंदर आएगा तो कौन काम करेगा हमारे अंदर? शैतान। इसलिए इफिसियों चार छब्बीस में परमेश्वर ने कहा है कि क्रोध तो करो, लेकिन शाम होने तक तुम्हारा क्रोध शांत हो जाए, नहीं तो शैतान काम करेगा। हालेलुया। दोस्तों, हमें शैतान को काम करने नहीं देना है। चाहे हम अपने अहम को, हम हमें अपने अहम को निकालना है। ये क्रोध हमारे अहम को बढ़ाता है, हमारे ईगो को बढ़ाता है, हमारे अंदर अहंकार पैदा करता है, और उसी अहंकार के द्वारा शैतान, वो पाप हमारे अंदर जन्म लेता है और हम परमेश्वर की दृष्टि से दूर हो जाते हैं, हम परमेश्वर की दृष्टि से ओझल हो जाते हैं। और परमेश्वर चाहता है कि हम परमेश्वर की दृष्टि में हमेशा बने रहे। इसलिए क्षमा करना हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण है। क्षमा करना हमारे लिए वो भाव है, क्षमा करना हमारे लिए वो आज्ञा है जो अति महत्वपूर्ण है। हमें हर पल, हर क्षण तैयार रहना है, अपने मन को तैयार करना है कि हम क्षमा करें और वो आशीष पाएं, वो सुख पाएं, वो शक्ति पाएं, वो अनुग्रह पाएं जो परमेश्वर ने हमारे लिए रख छोड़ा है। यीशु मसीह को सैनिकों ने मारा, उन लोगों ने यीशु मसीह के मुंह पे थूका जिनको यीशु मसीह ने आशीष दी थी। वो लोग चिल्ला रहे थे कि यीशु मसीह को क्रूस पर चढ़ाओ, जिन लोगों को यीशु मसीह ने आंखें दी थी, कान दिए थे।
उनको जीवन दिया था, उनकी उनकी चंगाई को, उनको बीमारियों को दूर करके चंगाई दी थी। वो लोग खड़े होकर नारा लगा रहे थे कि यीशु मसीह को क्रूस पर चढ़ाओ। लेकिन यीशु मसीह ने क्रूस पर चढ़ते ही यीशु परमेश्वर से कहा, परमेश्वर इन्हें माफ कर, क्योंकि ये नहीं जानते ये क्या कर रहे हैं। क्योंकि यीशु मसीह नहीं चाहते थे कि मैं वो क्रोध लेकर स्वर्ग में जाऊं। वो चाहते थे मैं जब स्वर्ग में जाऊं तो पवित्रता के साथ, उस एहसास के साथ जाऊं, उस आशीष को लेकर जाऊं, उस विश्राम को लेकर जाऊं जो परमेश्वर का है। इसलिए उन्होंने माफ किया, उन्हें माफ किया और अपने अंदर का और दीन बनकर, दीन बनकर, नम्र बनकर, अपने अहम को निकालकर, अहंकार को निकालकर, क्रोध को निकालकर, पाप को निकालकर पवित्र बनते हुए उन्होंने जीवन बिताया और वो स्वर्ग गए। यही परमेश्वर हमसे चाहता है कि हम इस धरती पर रहते हुए स्वर्ग का अनुभव तभी कर सकते हैं जब हम हर क्षेत्र में अपने दुश्मनों, अपने बच्चों को, अपने भाई, अपने बहनों को माफ करने का मादा रखें। चाहे कैसी भी गलती हो, चाहे कैसा भी, चाहे विचार हो, चाहे चाहे कोई भी पाप हो, हमें परमेश्वर ने बताया कि हम माफ करें, क्योंकि जब हम माफ करेंगे तो परमेश्वर काम करेगा, न्याय परमेश्वर करेगा। इसलिए दोस्तों, आज की सुबह ये जानना और ये ये अहद करना, ये विचार अपने मन में लाना और इस विचार के अनुसार अपने जीवन को बिताना बहुत ज़रूरी है कि हमें माफ़ करना है, हमें माफ़ करना है ताकि परमेश्वर की पवित्रता, ताकि परमेश्वर का आशीष, ताकि परमेश्वर का सामर्थ, ताकि परमेश्वर का प्यार, ताकि परमेश्वर का अनुग्रह हमारे जीवन में बना रहे। वो शांति, वो कृपा, वो परमेश्वर का सुख परमेश्वर हमारे जीवन में बनाए रखे। इसलिए हमें माफ़ करना है, चाहे वो हमारा दुश्मन हो, चाहे हमारा बच्चा हो, चाहे हमारी पत्नी हो, चाहे हमारा पति हो, चाहे कोई भी हो, हमें माफ़ करने की भावना अपने मन में बसा के रखनी है। आइए दोस्तों, हम प्रार्थना करते हैं, धन्यवाद देते हैं पिता परमेश्वर, तेरे पवित्र सामर्थ्य नाम में अद्भुत शिफा है। हम धन्यवाद देते हैं, आज की सुबह अद्भुत है परमेश्वर। ये विचार हम हमारे अंदर बना रहे और ये विचार एक आज्ञा के रूप में हम इसे ग्रहण करें और पूरी तरीके से अपने जीवन को निभाएं। यीशु मसीह के नाम से सुनने वाले हर भाई बहन के लिए मांगता हूँ प्रार्थना, आपने सुनी कबूल की। आमीन, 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 आमीन।